नमस्कार दोस्तों, मैं शिखा गुप्ता KG'S Kitchen में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने वाले हैं शेज़वान सॉस की रेसिपी। बहुत ही आसान लेकिन मल्टीपर्पज़ रेसिपी है। इस रेसिपी से आप बहुत सारी रेसिपीज़ बना सकते हैं, जैसे कि शेज़वान नूडल्स बना सकते हैं, शेज़वान फ्राइड राइस बना सकते हैं। एक बार बनाइए और झंझट फ्री हो जाइए। मतलब इस रेसिपी को बना के आप दो तीन महीने तक आराम से फ्रिज में बिना प्रिजर्वेटिव के स्टोर करके रख सकते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले उन व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं शेज़वान नूडल्स की। इसके लिए एक कप मैंने जो है कश्मीरी लाल मिर्च ली है सूखी वाली, और आधा कप जितनी छोटी वाली जो चिली मिलती है ड्राई चिली वो ली है। यानी जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है ना उससे छोटी साइज़ में होती है। ये तीखापन बैलेंस करने के लिए है क्योंकि ये थोड़ी तीखी ज़्यादा होती है। अब इनको जो है हमने ओवरनाइट सोक करके रख दिया था गर्म पानी के अंदर, और इसके बाद जो है हमने इस पानी के साथ में ही इसको पीस दिया है। मतलब थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है, सारा पानी नहीं डालना है। आवश्यकता के अनुसार पहले मिक्सी के जार में आप इसको डाल दीजिएगा कश्मीरी लाल मिर्च को, और उसके बाद जो है इसको थोड़ा पानी डाल के पीस देना है फाइन सा पेस्ट। अब गैस पर जो है मैंने रख दिया है तेल, और इसके अंदर जो है हमें तेल की मात्रा इस शेज़वान सॉस में थोड़ी ज़्यादा रखनी है। मतलब तेल में हमारा सॉस डूबा होना चाहिए, तब ना तो ये ख़राब होगा और लंबे समय तक इसको स्टोर करके रख सकते हैं। इसके बाद जो है हमने इसके अंदर एक कटोरी भर के कटा हुआ लहसुन डाल दिया है, आधा कटोरी भर के कटा हुआ अदरक डाल दिया है। तो यहाँ पर लहसुन तो है इस रेसिपी में मस्ट है, अदरक अगर आपको थोड़ा सा कम पसंद है तो आप इसमें थोड़ी मात्रा कम कर सकते हैं। कटा हुआ जो है मैंने यहाँ पर हरा धनिया डाला है, साथ में यहाँ पर कटा हुआ हरा प्याज भी डाला है। तो हरा धनिया की जगह इसके अंदर सेलरी का इस्तेमाल होता है, लेकिन मेरे पास वो नहीं थी तो मैंने फ्रेश कटा हुआ धनिया धोकर साफ़ करके डाला है। अब जो हमने चिली पेस्ट बनाया था ना वो हम इसके अंदर डाल देंगे। तो बस इस, इस रेसिपी के सक्सेस होने का सबसे बड़ा कारण जो है वो है तेल। तेल की मात्रा इस रेसिपी में कम नहीं होनी चाहिए, ना तो कोई फंगस लगेगी आपके सॉस पर, और सॉस का जो टेस्ट है ना वो भी बहुत एनहांस हो जाएगा। और जो एक्स्ट्रा तेल होगा ना इस रेसिपी के अंदर, उसको आप चिली ऑयल वगैरह किसी रेसिपी में डालने में या नूडल के ऊपर या फिर किसी ड्रेसिंग के ऊपर, सैलेड की किसी भी ड्रेसिंग के ऊपर डालने में भी काम में ले सकते हैं। बाकी पराठे वगैरह बनाने में तो हम इंडियंस मास्टर ही हैं, तो वो भी बनाने में काम में ले सकते हैं। अब उसी मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो पानी की मात्रा मैंने इसमें अभी ज़्यादा नहीं डाली है। एक चम्मच नमक डाला है, स्वाद के हिसाब से नमक डालिएगा। एक टेबल स्पून जितनी शक्कर डाली है ताकि तीखेपन को बैलेंस कर सके। आधा चम्मच जितना मैंने कुटी हुई काली मिर्ची का पाउडर डाला है। साथ में यहाँ पर जो है वन फोर्थ कप जितना मैंने इसके अंदर टोमेटो केचप डाला है।
तो एक चौथाई कप जितना टोमेटो केचप डालना है, दो से तीन टेबल स्पून जितना इसके अंदर चिली सॉस डाला है मैंने। तो ये सारे सॉस तो हमारे घर में नॉर्मली मिल ही जाते हैं। शेज़वान सॉस जो है वो चिली पेस्ट जो हम घर में बनाते हैं या फिर लहसुन की चटनी, उससे थोड़ा डिफरेंट होता है क्योंकि इसमें ये सारे सॉस भी पड़ जाते हैं। एक चम्मच जितना मैंने इसके अंदर डार्क सोया सॉस डाला है, तो आप इसकी मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं। अगर आपको शेज़वान सॉस का कलर थोड़ा डार्क चाहिए तो थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं ये वाला सॉस। तो चिली सॉस अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर विनेगर भी डालेंगे, तो यहाँ पर मैंने जो है चार से पाँच चम्मच जितना विनेगर इसके अंदर डाला है। अब आप देख सकते हैं कि हमारा शेज़वान सॉस में काफ़ी सारी सामग्री पड़ चुकी है। अब आंच को आपको धीमे करके इसको जो है 10 से 12 मिनट तक बिल्कुल धीमी आंच पर पकाना है। नमक आप इसमें अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। मुझे नमक थोड़ा कम लगा था, स्पैटूला में जब मैंने हिलाया था ना तब मैंने थोड़ा टेस्ट करके देखा उंगली से और मुझे थोड़ा सा कम लगा तो मैंने नमक एडजस्ट किया है। नमक डाल देने के बाद में इसको ढक्कन लगाकर आप आसानी से 10 से 12 मिनट तक धीमी आंच पर पकाइए। आप देखेंगे इसका कलर भी बहुत सुंदर होने लगेगा और साथ में जो है इसके अंदर पकने के टाइम जैसे तेल छोड़ने लगता है ना, तो अच्छा सा तेल छोड़ने लगेगा। अब इस चटनी को आप किसी भी तरीके से, किसी भी स्प्रेड में, किसी भी रैप्स में, किसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कोई बाउंड्री नहीं है। और हम जो चाइनीज़ रेसिपी बनाते हैं, नूडल्स, शेज़वान फ्राइड राइस वगैरह, उसमें तो आप इस्तेमाल कर ही सकते हैं। आजकल बच्चों को कई सारी रेसिपीज़ जो है इंस्टेंट चाहिए होती है शाम की भूख के लिए, तो आपने फटाफट ये सॉस स्प्रेड किया, बहुत सारी सब्जियाँ डाली और उसको जो है चीज़ के साथ में पकने के लिए रोल, रैप किसी में भी आपने तवे पर रख दिया ना, तो ये रेसिपी भी आप इसमें ये काम में ले सकते हैं शेज़वान सॉस। तो बनाइए इस तरीके से शेज़वान सॉस की recipe. comment बॉक्स में मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलती हूँ किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, bye.